नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वाधत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों गर्भावस्ता के दोरान अगर आप धही खा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है धही के अंदर बहुत अच्छे-च्छे पोशक्तत्व होते हैं जैसे के विटामिन्स हैं, कैंशियम हैं, मिनरल्स हैं, प्रोटीन्स हैं और जो कि आपके लिए तो लाब्दायक होते ही हैं गर्भ में शिशू के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं शिशु का विकास सही तरीके से चले इसके लिए इन सब पोशक्तत्वों की आवशक्ता पड़ती है दोस्तो ज्यादा तर लोग दही को दो तरीके से खाते हैं एक तरीका होता है दही में नमक डालके खाने का और एक तरीका होता है दही में चीनी डालके खाने का तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको गर्वावसा के दोरान दही में जितने भी पोशक तत्व हैं उनका सही प्रकार से लाब चाहिए तो आपको दही का सेवन किस तरीके से करना चाहिए दोस्तु सबसे पहले तो हम यह जालेते हैं कि हम आखिरकार दही खाते क्यों हैं दही में असंख एसे बैक्टीरिया होते हैं जिसे हम बोलते हैं good बैक्टीरिया जोकि जब आपके शरीर में जाते हैं तो engime process सुचानी रूप से चलता है यानि कि आपके लिए धही खाना तभी फाइदे मन है जब आप उन बैक्टीरिया के साथ में धही का सेवन करें अब दोस्तों जब आप धही खाते हैं या रायते के रूप में भी खाते हैं तो उसमें ज्यादा तर नमक का परियोग हम लोग करते हैं और जैसे ही दोस्तो हम नमक को दही में दालते हैं, तो जो ये असंग के बैक्टिरिया जो जीवित होते हैं, ये एकदम से बिर्थ हो जाते हैं, एक मिनट के अंदर अंदर ये सारे के सारे बैक्टिरिया बिर्थ हो जाते हैं, यानि कि अब जब आप इस नमक पड़े हुई ध चीनी, गुर, बुरा, इस तरीकी की मीटी चीज जैसे की मिश्री इनको मिलाके खाते हैं, तो इन बैक्टीरिया की संक्या कई गुना बढ़ जाती है, और इससे दही की जो पावर है, जो शक्ती है, वो भी बढ़ जाती है, तो आप जब ऐसी धही खाते हैं, जिसमें चीनी, गुरा, गुर, जैसी मीटी चीज मिलाई गई हो, तो उससे आपके शरीर के अंदर असंख्य जीवानों आते हैं, जो कि आपके शरीर के अंदर लाप उचाने का काम करते हैं, तो दोस्तों हमेसे धही खाने से पहले इस बात का विशेश ध्यान रखें, कि गर्भावस्ता के सेवन, या तो बिना कुछ डाले करना चाहिए, या फिर कुछ वीठे डालके खाना चाहिए, जिससे कि आपको दही के गुण सही तरीके से मिल सकें, शिशु के लिए भी धही तभी फाइदे मन्ध होगी, जब ये आपने फाइदे मन्ध होगी, तो दोस्तों इस बात का खा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो लाइक बटन आवश्य प्रेस करें, चैनल में पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें, और साथ ही में बेल आइकन को भी दबाएं, ताकि आपक आने वाली वीडियो का संदेश एकडम सही समय पे मिल सकें, चैनले दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार